Hello students, welcome you all on Future Series YouTube channel. I Aisha once again give you a huge hilarious all the best for your next phase, that is the result phase. Yes, आज हम लोग आपके साथ में डिस्कस करने वाले हैं आंसर कीज को जो अलग-अलग सब्जेक्ट है। I am going to discuss with you the English, जो आज आप लोगों का CLASS 9TH का आरएमएस का पेपर हुआ है ऑल इंडिया लेवल पर। आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं जो अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही फिनिश आउट हुआ है और बच्चों ने अब सर्च करना शुरू कर दिया है कि यस मैंने जितना पेपर अटेंड किया है कितना उसमें से सही है, कितने क्वेश्चन सही होंगे। तो here we go, मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ english की आंसर की और उसके बाद में वैसे इसी चीज़ का हम डिटेल्ड विद ऑल सोल्यूशन के साथ में एक और वीडियो आपके सामने लेकर आएंगे सून। तो जल्दी हम लोग करते हैं डिस्कस, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये हमारा क्वेश्चन पेपर है, वन ऑफ द स्टूडेंट से हमने लिया था। सेक्शन फर्स्ट english का ही आया हुआ है CLASS 9 में, जो 50 मार्क्स का है, जिसमें लगभग क्वेश्चन हैं, पेज है जिसमें 1 टू 8 का। अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर्स पे। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा आया है वो आया है अनसीन पैसेज का। Yes, read the passage and given below and find the correct option, but without वही वाला कि बिना कोई डिले किए हम लोगों को सबसे पहले क्या करना है, ऑलवेज जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ, we are not going to read the passage first, we will go for the questions. तो हम लोग सबसे पहले क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे। अब देखिए क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चंस में सबसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है the sixteen century was an age of great marine and exploration. अब इसने गैप दिया है कि कहाँ था। सिक्सटीन सेंचुरी जो थी एक वो बहुत ही महान एज मानी जाती है किसकी, मरीन यानी कि जो कहते हैं हम लोग, जो मरीन वर्ड पानी का वाला वर्ड होता है, और किसका था, तो ऊपर देखते हैं हम फटाफट से हमारे लाइन में इन द सिक्सटीन सेंचुरी। सबसे पहले फर्स्ट लाइन में देखिए इन द सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर दे रखा है marine and the terrestrial. Terrestrial का मीन्स होता है लैंड, तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा लैंड। सेकंड क्वेश्चन जो है वो है हमारा Magellan lost the favour of the king of Portugal when he became involved in a political. Political का इसमें जो पैराग्राफ में दे रखा है वो दे रखा है इंट्रीगरी। इंट्रीग का मीन्स होता है कि उसमें एंटेंगलमेंट होना, तो एंटेंगल्ड इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। सो ये हमारे दो क्वेश्चंस हमने देख लिए। नेक्स्ट हम चलते हैं फटाफट से। पहले मैं आपके साथ में डायरेक्टली आंसर शीट ही डिस्कस कर रही हूँ, थॉरोली हम लोग इस चीज़ को बाद में डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट का आंसर नंबर थर्ड का जो आंसर होगा वो है C, sorry A, that is A, north south. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 का जो है इसमें पूछा गया है कि जो पैसेज में दे रखा है मैगलन शिप जो थे एक्सप्लोर करके कहाँ गए थे, तो वहां पर जो वर्ड है टोपोग्राफी, इसका आंसर है C, physical feature. Four of the ship sought a passage along a southern, तो इसने पूछा है कि उसके जो पार्ट थे कि भाई कहाँ कहाँ गए थे, तो उसका वर्ड था पेनिनसुला, उसका मतलब है body of land with water on three side. तो यहाँ पर आपके पैसेज के पांचों के आंसर हमने कर लिए हैं। आगे बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर।
नेक्स्ट हमारा है find the correctly spelled word, यानी कि आपको बताना है सही स्पेलिंग वाले वर्ड्स को फाइंड आउट करना था इस क्वेश्चन के अंदर। जल्दी से देखते हैं, सिक्स का आंसर है डी, अक्रंस, यानी कि डबल सी डबल आर आएगा इसके अंदर। नेक्स्ट है आपका एग्रेसिव वर्ड, एग्रेसिव का करेक्ट आंसर है ए। उसके बाद है मस्कुलेशन, मस्कुलेचर का ये रहा आपका, एक्सीडेंटली के लिए बी, और उसके बाद एम्बेरस, एम्बेरस के लिए आएगा आपका आंसर नंबर ए। तो टेन तक के जो आंसर्स हैं वो हमने यहाँ तक देख लिए हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। तो फटाफट से देखिए आंसर नंबर है इसका इलेवन का ए, शी वांट वाला जो फर्स्ट आंसर होगा ये इसका रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं, लाइन से क्वेश्चन पहले आपके सामने शो कर देते हैं, फिर फटाफट से सॉल्व कर देंगे। देखिए सबसे पहला है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व का देखिए क्या होगा, बी, ट्वेल्व का सॉरी डी इसका आंसर है डी, इसका आंसर है। नेक्स्ट है द ट्रैवलर इंक्वायर्ड, इसका आंसर है आंसर नंबर बी। फोर्टीन का हो गया डी, फिफ्टीन का हो जाएगा इसके अंदर आपका आंसर सी। ओके, तो यहाँ हमने ANSWER KEY देख ली है। अब आगे चलते हैं हमारे डायरेक्ट इनडायरेक्ट के बाद हमारा नेक्स्ट पोर्शन जो इसने पूछा है वो पूछा है एक्टिव एंड पैसिव वॉइस का। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के लिए देखिए फटाफट से जो हमारे फ्रंट में तीन क्वेश्चन है, पहले का आंसर है B, get the someone to break, next वाला है हमारा ए, फिर उसके बाद में हमारा एटीन का आंसर है B, by whom was the window broken. तो यहाँ पर here we go, next class, next में हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने आ रहा है नाइनटीन ट्वेंटी, यहाँ पर देख लेते हैं फटाफट से इनको। नाइनटीन के अंदर आपका आंसर रहेगा सी, उसके बाद आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का A, the suspect is claimed. यहाँ तक हमारा हो गया एक्टिव एंड पैसिव का। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जो कि सेक्शन नंबर फिफ्थ के अंदर है। फॉलोइंग क्वेश्चन में से चूज करना है वो वर्ड जो बेस्ट एक्सप्रेस करता है, यानी कि साइनो को हमें देखना है इसमें। साइनो के लिए हम लोग देखेंगे फटाफट से पहले। Let me first of all show the questions, line wise ही देख लेते हैं फटाफट। ये देखिए सबसे पहला एफिजी, एफिजी का होता है डमी, इसका आंसर होगा डमी। देन उसके बाद है होमोजीनियस, इसका होता है सिमिलर। एंथीसिस का होता है कॉन्ट्राडिक्टरी। हैफाजार्ड का मीनिंग होता है अनप्लान्ड। प्रूडेंट का मीन्स होगा वाइज। ये हो गए आपके फाइव क्वेश्चन टोटली कौन से हमारे साइनों के। आगे बात करते हैं।
आगे हमारा सिलेक्ट द अप्रोप्रिएट डिटरमाइनर आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके हमें डिटरमाइनर को फिल करना है इसके अंदर। तो अब डिटरमाइनर देखिए, सबसे पहला is there a any, yes, C इसका आंसर होगा आई नीड सम। उसके बाद वी हैव नॉट मच। और अब आगे चलते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर मेरे ख्याल से आप लोगों को आंसर पता लग गए हैं लगभग। आगे चलिए ट्वेंटी नाइन्थ थर्टी के क्वेश्चन को हम देख लेते हैं फटाफट से। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का आंसर हो जाएगा बी और he has a lot little, C इसका आंसर। तो यहाँ पर हमने डिटरमाइनर्स वाला फिल कर लिया। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की। थर्टी वन का आंसर है सी। सबसे पहले atheist, a disease which का contagious, a man who has lost his wife, widower, a doctor who treats the skin disease is the dermatologist, क्योंकि डर्मा इसके लिए बोला जाता है स्किन के लिए, a lady who remains unmarried is spinster. कई जगहों पर इनका मीनिंग बहुत सारे आते हैं। तो यहाँ पर हमने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी हमारा कर लिया। आगे चलते हैं नेक्स्ट एंटो हमें देखने हैं, फटाफट से एंटो देखते हैं। एंटो में ऑप्टिमिस्ट का एंटो होगा आपका पैसिम-, पेसिमिस्ट। ओके, कॉमनर का है नोबल, केओटिक का मीन्स हो गया काम एंड ऑर्डरली, इसका रिवर्ट हो गया। एली का हो जाएगा एनिमी, वैकेंट का ऑक्यूपाइड। अब हम बात करते हैं ईच ईडियम को हमें क्या करना है, कंप्लीट करना है। ईडियम का मतलब आप लोग सभी जानते हैं कि जिसमें मीनिंग छुपा हुआ होता है, एग्जैक्टली वैसा नहीं होता है जैसा हम सोचते हैं। सबसे पहला once in a blue moon, exactly moon के बारे में बात हो रही है। आगे देखते हैं फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आ जाती हूँ फोर्टी टू। देखिए फोर्टी टू का आंसर हो जाएगा पॉट बॉइलिंग। यस, जब कोई, अ, कहते हैं कि भाई, अ, घर के खर्चे वगैरह वही मतलब उसको हैंडल कर रहा है कंटिन्यू सिचुएशन, तो pot boiling. Principal to, to him task, ये इसका आंसर हो जाएगा। A fair weather friend always tries to fish in troubled water, ये कहाँ हो गया, the thief was caught red handed. तो ये आपके क्या हो गए, ईडियम्स वाले आंसर हो गए। अब हम आते हैं नेक्स्ट फटाफट से हमारे पैसेज पे, जो लास्ट इसका पोएम पैसेज है। रीड द फॉलोइंग पोएम और उसका करेक्टली देंगे। बहुत अच्छी पोएम है ये, जिसमें भी आई है, बहुत अच्छा लिखा हुआ था, इनको सैयदा हमीद ने किया था। तो लेट मी एक्सप्लेन फटाफट से। द लाइन्स विच वैन, तो इसका आंसर हो जाएगा the lion kills only to survive. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। मैं आपके सामने पहले क्वेश्चन रख देती हूँ कंप्लीट। अब देखिए नेक्स्ट फोर्टी सेवन का आंसर है सी, फोर्टी एट का आंसर है सी एंड फोर्टी नाइन का आंसर है ए एंड लास्ट फिफ्टी का आंसर है बी। तो यहाँ पर हम लोगों ने english के पेपर CLASS 9th का जो आरएमएस का आज थर्ड अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को जो पेपर हुआ है उसके ANSWER KEY हमने डिस्कस की है। इट्स जस्ट एन ANSWER KEY, पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ में। अगेन आई एम रिपीट कि भाई हम लोग लेकर आएँगे आपके सामने पूरा video. So thank you so much, have a good day, take care, bye bye.
हेलो स्टूडेंट्स, अभी आपने english का ANSWER KEY देख लिया होगा और अभी बात करेंगे हम लोग बाकी सारे सब्जेक्ट से ANSWER KEY की। वन बाय वन मैं सारे सब्जेक्ट बताऊंगा, maths का भी इसमें डिस्कस करेंगे, hindi भी डिस्कस करेंगे। तो पहले मैंने hindi का पेपर खोल रखा है और hindi के अंदर हम लोग बात करेंगे कि, आ, फर्स्ट क्वेश्चन से जो 51 नंबर क्वेश्चन है, तो 51 नंबर क्वेश्चन आपको अंतर्यामी के शब्द में उपसर्ग और मूल शब्द को अलग-अलग करना है। तो बी फॉर बुक इसका आंसर होगा अंतर प्लस यामी। दूसरे वाले का आंसर 52 का आंसर डी होगा, 53 का आंसर बी होगा, 54 का आंसर भी बी होगा। तो बी वाले काफी है भैया, देखो 3 बी हैं इसमें, तो जिसने बी लिखा है ना उसका आंसर सही है। 55 की बात करते हैं, आगे चलते हैं। hindi, देखो hindi मुझे आती ही नहीं है, तो इसलिए मैं सीधा ही जो टीचर ने मुझे अवेलेबल करा उसके अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ। डी इसका आंसर 55 का, 56 का उष्म, 57 का ए, 58 का सी और 59 का आपको नहीं दिख रहा है, इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं, आपको नहीं दिख रहा है तो। 59 का बी फॉर बॉल, 59 का बॉल है भैया ना, 59 का ये, और 59 का आपका है ये वाला ऑप्शन। अब ले चलते हैं इनको थोड़ा सा आगे, 60 से हम लोग डिस्कस करेंगे, थोड़ा इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं। दिस वन इज 60, 61, 62, तो ये सारे आंसर्स हैं। आ, अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, 64 नंबर 64 की, 64 की क्वेश्चन की बात करेंगे। 64 में आपको समास विग्रह करना है, सी इसका आंसर है। 65 का बॉल, 66 का डॉग, 67 का, सॉरी डी, मैं डॉग बोल रहा हूँ, डी स्टैंड्स फॉर डॉग। 68 की बात करते हैं हम लोग। खून पसीना एक करना, ये आपने किया होगा, खून पसीना हो, बहुत परिश्रम किया होगा आपने। 69 में बॉल और 670 के अंदर कैट, यानी ये आपके क्या हो गए, सारे आंसर्स हो गए किसके, hindi के। तो hindi के पेपर का आंसर मिलान कर लीजिए, आपके कितने मार्क्स बनते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगली बात करते हैं एसएसटी की। चलिए गाइज एसएसटी की बात करेंगे हम लोग, और एसएसटी के अंदर पहले क्वेश्चन का आंसर 71 का आंसर हो गया द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इंडिया एक्ट 1935। क्वेश्चन नंबर 72 का डी, सी, सॉरी सी इसका राइट आंसर है। आगे इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं, थोड़ा स्क्रीन में कम ही क्वेश्चन आ रहे हैं एक बार में। 73 में ए रहेगा, 74 में सी रहेगा, 75 में डी रहेगा, 76 में ए रहेगा। तो ये 76 तक की हुई बात। अब फर्दर चलते हैं 77 में। 77 का आंसर रहेगा आपका सी, 78 का ए, 79 का बी, 80 का सी। तो ये 80 तक के हमारे हो गए क्वेश्चन। फर्दर बढ़ते हैं हम लोग आगे। आगे के क्वेश्चंस आप क्वेश्चन मिलान कर सकते हैं, आपके ANSWER KEY को चेक कर सकते हैं। 80 तक, 80 से हम लोग दोबारा कर लेते हैं ना। 80 का आंसर आपका ए, 81 का, 80 का, सॉरी वेस्ट बंगाल है इसमें, ठीक है वेस्ट बंगाल है। 81 का ए प्राइम मिनिस्टर, 82 का रहेगा गवर्नर ऑफ स्टेट। चलिए ये हो गया 82 तक। 82 से आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 83 से हम लोग बात करते हैं। 83 का ए, 84 का बी, 85 का सी रहेगा, 86 का डी रहेगा, 87 का बी फॉर 87 रहेगा, है ना, 87 का बी रहेगा। और अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 88 से, और क्वेश्चन नंबर 88 का आंसर रहेगा बी, 89 का बी, 90 का डी रहेगा और 91 का सी रहेगा। ये 91 तक के आंसर हो गए। अभी सिर्फ 9 क्वेश्चन बचे हैं एसएसटी के, उनको डिस्कस करेंगे। 92 से हम डिस्कस करने वाले हैं। इस स्क्रीन में आई थिंक एक ही देख पाएंगे हम लोग। लोअर हाउस जो फाइनेंस बिल है उसके बारे में क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 93, क्वेश्चन नंबर 93 की बात करते हैं। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 93। ये रहेगा बी, इसमें रहने वाला है सी, इसमें रहने वाला है आपका डी। 96 में आपका रहेगा बी और 97 में रहेगा सी। एक प्रॉब्लम आ सकती है बच्चों को कि इसकी विजिबिलिटी साफ नहीं हो, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये पेपर भी मिल जाएगा। साथ साथ में आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे भी आपको हमारा पेपर ये अपलोड कर दिया हमने, वहाँ से भी आप देख सकते हैं बच्चा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि हो सकता है थोड़ी सी विजिबिलिटी का प्रॉब्लम मुझे लग रहा है कि जिसका स्कैन हुआ है पेपर आपको विजिबिलिटी एकदम अच्छे से ना मिले। 97, 97 का सी, 98 का सी, 99 का सी और 100 का वीनस यानी ए इसका राइट आंसर है। तो इस ढंग था, इस ढंग से था हमारा एसएसटी का जो ANSWER KEY। अब हम लोग फर्दर चलते हैं मैथमेटिक्स के पास। मैथमेटिक्स के ANSWER KEY की बात करते हैं कि maths में कौन-कौन से क्वेश्चन के आंसर रहेंगे। और मैं ये बोलूँगा कि जो हमने क्लासरूम में डिस्कस किया था, जो भी लाइव क्लास में या महामैराथन के क्लास में था, उन सारे बच्चों को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ इससे, क्योंकि लमसम सारे क्वेश्चन उन्हीं मैराथन क्लासेस में से हैं। आप चाहें तो हमने लगभग 15 मैराथन क्लासें डाल रखी हैं, जिसको भी थोड़ा सा डाउट हो वो हमारी 15 मैराथन क्लासें और हमारा एक 20 मॉक टेस्ट, जो फ्री मॉक टेस्ट हमने सारे आरएमएस के बच्चों के लिए रखा था, उन सारे के सारे फ्री मॉक टेस्ट को देखेंगे तो आपको लगभग सारे क्वेश्चन अप्रोक्सीमेटली 95% क्वेश्चंस एकदम वहीं से आपको देखने को मिलेंगे। किसके अंदर? maths के अंदर देखने को मिलेंगे। भाई साहब टाइम एंड वर्क का पहला क्वेश्चन है, इतना इजी क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि सिक्स क्लास में भी नहीं आया होगा। सिक्स क्लास के पेपर को डिस्कस हम लोग अभी करने वाले हैं। देखिए इसके अंदर है, आ, पहले अभी एक्सप्लेनेशन नहीं करा रहा मैं, मैं आपको बाद में इसको प्रॉपर एक्सप्लेन कराऊंगा। फिलहाल हम लोग इसके आंसर्स की बात करेंगे। एक बार ANSWER KEY मैच कराइए और अपना स्कोर बताइए। 101 के अंदर आंसर नंबर रहेगा आपका डी और 102 में रहेगा आंसर नंबर ए। अभी फिलहाल सिर्फ ANSWER KEY, बाद में बढ़िया ढंग से पूरा का पूरा जबरदस्त एक्सप्लेन करेंगे सारी चीजों को। फिलहाल हम लोग आगे चलते हैं। 103 में आपका आंसर रहेगा ए, 104 में आपका आंसर नंबर रहेगा आपका डी, 105 में रहने वाला है आपका ए, 106 में आंसर रहने वाला है आपका सी, 107 में आंसर रहने वाला है आपका सी। 108 की बात कर लेते हैं हम लोग। 108 में आंसर नंबर रहेगा बी, 109 में आंसर नंबर रहेगा सी और 110 में आंसर नंबर रहेगा बी और 111 में आंसर नंबर रहेगा आपका बी। 112 में इसका आंसर है आपका सी, 113 में बी, है ना। और ये सारे क्वेश्चन भाई एकदम अच्छे से आपने यदि मैराथन क्लास अटेंड करी है भाई, सारी सारे के सारे डिट्टो क्वेश्चन है। देखो एकदम ऐसा कैसे क्वेश्चन है, मतलब 114 में आंसर नंबर है आपका बी, 115 में आपका आंसर नंबर रहने वाला है बी, 116 में आपका आंसर नंबर ए, 117 में आपका आंसर नंबर ए रहने वाला है। और 100 इसमें तो देखिए यार ये क्या पूछा है, देखो 1000 और 1200 क्या डिफरेंस निकालना है, गजब के क्वेश्चन इस बार। 119 में आंसर नंबर रहने वाला है डी। ये क्वेश्चन मान सकता हूँ थोड़ा सा अच्छा है, जिसमें कुछ बातें तो समझने वाली है, कुछ बातें तो समझने वाली है 100%। भाई ये क्वेश्चन क्लासरूम में पता नहीं ये क्वेश्चन को कितनी बार हम लोगों ने पढ़ लिया होगा, आई, I think आपको पता ही होगा इसका आंसर। और इसका आंसर आपका 18 रहने वाला है, 122 का आंसर आपका सी रहने वाला है और 123 का आंसर आपका इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि देखिए इसमें एक नंबर एक्स बोला है, दूसरा नंबर पूछ रहा है। अब यदि इसको मैं 35 मानूं तो दूसरा नंबर 36 हो रहा है, इसको 36 मानूं तो 35 हो रहा है। अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन इसमें answer number B and C both होगा, या तो ये क्वेश्चन हट ही जाएगा और या फिर इसमें से एक आंसर को सही माना जाएगा, बट मोस्ट प्रॉब्ली आंसर ये क्वेश्चन हटना चाहिए। ये मिसप्रिंट है, ये बोर्ड का मुझे लग रहा है मिस्टेक है कहीं ना कहीं। क्वेश्चन नंबर 123 पढ़ देता हूँ, थोड़ा इसकी स्क्रीन सही नहीं है तो। If the sum of two consecutive number is 71, one number is x then the other number is, अब x की जगह 35 मानो तो आंसर 36, 36 मानो तो 35, क्योंकि इसमें ग्रेटर और स्मॉलर की बात ही नहीं करी गई। तो ये एक यूँ बोल सकते हैं ना कि डाउट वाला क्वेश्चन है भाई, डाउट वाला क्वेश्चन है, तो इसमें आपका कौन सा आंसर होगा, तो ये तो बी और सी दोनों है, आगे क्या रहता है देखते हैं। इसमें आ, ये तो बच्चों का क्वेश्चन है भाई, ये इसका आंसर है 124 का और 126 का आंसर नंबर सी। ये एक आधे क्वेश्चन आधा पड़ाव पार कर लिया हमने, ये वाला एक पेपर ऐसा आ गया बीच में, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत तो चलता है। इसका आंसर है टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, ये परसेंटेज का क्वेश्चन है और ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आ गया आगे ना आपका डिफरेंस ऑफ एरिया, सॉरी ये तो नंबर सिस्टम का ही है। इसमें इसका आंसर आ गया सी और 30 में आंसर आ गया आपका 6% और इसमें आपका आंसर आ गया 12, इसमें आपका आंसर आ गया ए। ठीक है भाई, फर्दर बाद में इसका एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे, मजा आ जाएगा अच्छे से पढ़ के हम लोगों को। 133 की बात करेंगे हम लोग, 133 नंबर क्वेश्चन। यहाँ तो लॉस ही होना है, ये तो डिट्टो रट्टा मारने वाला क्वेश्चन है, वैसे भी मतलब हर बार कितनी बार पढ़े हैं अपन लोग उसको। भाई ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही शानदार क्वेश्चन। ये वाले ये वाले सेम डिट्टो क्वेश्चन है, ये वाला डिट्टो क्वेश्चन है, डिट्टो क्वेश्चन आए हैं तो डायरेक्टली, और इसका आंसर सी है और इसका आंसर आपका श्योर इवेंट। बहुत बार बताया हुआ है लाइव क्लास में, रात की फार्मूला क्लास में लगभग मैंने 10 क्वेश्चन अब तक हैं, 10 क्वेश्चन रात का जो फार्मूला सेशन लिया था उसके अंदर से डायरेक्टली वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बताई थी। ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, मैंने बताया था जीरो इवेंट तो इम्पॉसिबल, जीरो हो तो इम्पॉसिबल इवेंट और वन हो तो श्योर इवेंट। ये आपका क्वेश्चन नंबर सी इसका राइट आंसर है, इसका आंसर रहेगा ए, इसका आंसर रहेगा आपका सी और इसका आंसर रहेगा आपका सी, इसका आंसर रहने वाला है आपका 2 और इसका आंसर रहेगा आपका ए। थोड़े विजिबिलिटी की प्रॉब्लम है, so don't you worry, just download the paper and see in a paper, क्योंकि एग्जैक्ट हो सकता है जिन बच्चों के पास सेम कोड का पेपर नहीं है उनको maybe he और she will face the problem. तो इसका आंसर ये केवल डिस्टेंस पे है, थ्री कॉमा थ्री है ना, minus three comma minus three.
इसका आंसर सी रहने वाला है और इसका आंसर रहेगा ट्वेंटी सेवन टाइम। कितनी बारी ट्रिपल है तो इसका थ्री टाइम्स थ्री का क्यूब कितना होता है, ट्वेंटी सेवन होता है। कितना होता है, ट्वेंटी सेवन होता है। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी सेवन, बस चार क्वेश्चन है इसके, देख लीजिए आप। इसका आंसर सी रहने वाला है, इसका आंसर भी सी रहने वाला है, इसका आंसर भी सी रहने वाला है, इसका आंसर बी रहने वाला है। तो ये था मैथमेटिक्स का पोर्शन जो हमने डिस्कस किया और maths का पेपर ऐसा था कि मुझे लगता है कि 20 से 25 मिनट बच्चों ने बना लिया होगा, जिन्होंने थोड़ा सा बेसिक पे ध्यान दिया हो। कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जिसके लिए सोचने की जरूरत है, जिसके लिए कैलकुलेशन की जरूरत है, कोई भी कैलकुलेटिव एक भी क्वेश्चन नहीं है। सिंपल सिंपल छोटे छोटे क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए बात करते हैं science वाले पोर्शन की। science वाले पोर्शन को ध्यान से देख लो। science थोड़ा सा लेवल का बोल सकते हैं, थोड़ा ठीक है। आ, पहले का आंसर रहेगा आपका डी, दूसरे का रहेगा ए, 153 का ए, बी, और इसका रहेगा एंटीबायोटिक्स, है ना, एंटीबायोटिक्स। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। अगले क्वेश्चन का आंसर है आपका बी, इसका आंसर रहेगा ए, इसका आंसर रहेगा आपका, सॉरी आपको इन्हीं में से ऑप्शन चूज करना है, तो डी आंसर रहने वाला है। इसका आंसर रहेगा ए, इसका आंसर भी रहेगा iris. Part of eye which controls the light enter, iris work करता है ना, आइरिस इसको कंट्रोल कर लेता है, आइरिस वाला पार्ट तो हो गया। 61 से बात करते हैं। बैक्टीरिया ए, सल्फर होगा इसमें, इसमें A more reactive than B, और आई यू सी एन रहेगा इसका रेड डेटा बुक। 65 से बायोलॉजी के क्वेश्चंस दिख रहे हैं सारे के सारे। गोल्जी बॉडी है, प्रोकैरियोटिक है, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, और ये भी बायो का क्वेश्चन अगेन ए इसका होगा, और इसका भी आंसर ए रहने वाला है, और इसका आंसर डी रहने वाला है, इसका आंसर रहने वाला है डी। चलिए ये हो गया हमारा 70 तक है ना। 71 की बात करते हैं। फिजिक्स का पोर्शन यहाँ पे मुझे दिख रहा है सी, 172 सी, इसमें थोड़ा सा है सस्पेंस, बट आई थिंक यही होना चाहिए। ये, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा सोचने योग्य है, आ, क्योंकि इनका exact answer most probably appropriate answer तो यही है इसका, मोस्ट प्रॉब्ली अप्रोप्रिएट आंसर तो ये, फिर भी थोड़ा सा सोचने योग्य क्वेश्चन है ये। यदि कोई डाउट रहता है तो इसी क्वेश्चन में हो सकता है, बाकी कोई डाउट योग्य क्वेश्चन है नहीं है। 174, 175 करेगा सी। चलिए फर्दर बात करते हैं, आधा पड़ाव हमने पार कर लिया है, अगले आधे पड़ाव की बात करेंगे हम लोग।
इसका आंसर रहेगा ए, इसका आंसर भी रहेगा ए, इसका आंसर रहेगा बी, इसका आंसर सी, इसका आंसर थर्टीन और इसका answer 9.8 newton. N stands for newton, है ना। 182 डी। अब तो इसमें तो इतने में एक ही आया भैया, स्कैन हो गया, इतना बड़ा पेपर क्वेश्चन है ये तो। 183 की बात करते हैं हम लोग, थोड़ा सा ये मिसप्रिंट है तो देख लेना है, ब्रिक्स वाला क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा C, maximum in a C position. 184 का भी सी, 185 का सी, 186 का सी, और आगे फर्दर लेना पड़ेगा इसको ऊपर वरना विजिबिलिटी नहीं हो पाएगी। 187, 187 का ए, 188 का बी, 189 का सी, 190 का सी, 191 का ए। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 92 की 8 क्वेश्चन और बचे हैं इस पेपर के। इसका आंसर हाइड्रोजन, लेरेनेक्स और 194 का भी आपका रहेगा सी, 195 का बी, 96 का ए ए रहेगा। और अब फर्दर 97 और 98, 97 का रहेगा आपका बॉल नाइन बी, 98 का ए, 99 का ए और इसका रहेगा लेस देन 20 हर्ट्ज। साउंड का क्वेश्चन है, फिजिक्स का क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन। सो, uh, ये थी पूरी ANSWER KEY CLASS 9TH के लिए। हमारी टीम ने इस पे प्रॉपर काम करके ANSWER KEY को बनाया है। उम्मीद करता हूं कि इस ANSWER KEY में आपको 100% ऑथेंटिसिटी मिलेगी। फिर भी कोई आपको डाउट लगता है, किसी क्वेश्चन पे आपको लगता है ये आंसर नहीं होना चाहिए, तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम लोग दोबारा से उसको देखेंगे और उसको तैयार करेंगे। और इसकी कंप्लीट रिटन ANSWER KEY पूरी तैयार करके हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी अपलोड कर देंगे और आप लोगों के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थोड़ी देर बाद देखने लग जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। सिक्स क्लास का वीडियो भी थोड़ी देर में अपलोड कर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के वीडियोस में। So wishing you very all the best and Jai Hind to all of you.